हेलो फ्रेंड्स, सबका दिन मंगलमय हो। Happy Cooking Moments में आज हम बना रहे हैं Holi special recipe, malpua recipe. ज़रूर ट्राई करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा, लाइक शेयर एंड कमेंट्स भी करिएगा। तो मैं मैदे का MALPUA बना रही हूँ। तो ये बाकी त्योहारों पे भी बनती है, लेकिन ये होली की ख़ास रेसिपी है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले एक चम्मच दही डालेंगे। तो इससे क्या होता है कि फर्मेंटेशन होता है और ये फ्लफ़ी बनते हैं। और डाला है केसर वाला दूध, एक चम्मच दूध में केसर भिगो के रखा था, वो ऐड करेंगे। और हमें दूध से इसे गूँथना होता है, batter बनाना रहता है। तो लेकिन बाकी ingredients देख लेते हैं। तो ये Saunf है और dry fruits है, काट के रखा हुआ है। इसको हम मिक्सी में थोड़ा सा तीन चार सेकंड के लिए हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे, फिर इस्तेमाल करेंगे। पाउडर इसका नहीं बनाना है। तो ये हमने dry fruits और Saunf ग्राइंड कर लिया है। नारियल बुरादा डाला है, आप चाहें तो लच्छे वाला नारियल भी ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए हमें इसे एक घोल बना लेना है। आप चाहें तो mawa दूध, दूध में mawa मिक्स करके ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने दूध में mawa नहीं डाला है, तो इसलिए मैं अलग से milk powder का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो लगभग तीन चार चम्मच milk powder डाल दिया है। इससे स्वाद इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो ज़रूर ऐड करिएगा। इसे हमें बढ़िया से दूध डाल करके batter बना करके बढ़िया से इसको फेंट लेना है। तो ये हमारा batter तैयार हो गया है। इसे हम करीब आधा घंटा से एक घंटा के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे और फिर चाशनी तैयार करेंगे। तो चाशनी के लिए लगभग एक cup हमारा maida था, चीनी भी हम उतनी ही लेंगे और पानी भी बराबर ही लेंगे और इसे हमें उबालना है। और जैसा कि यह स्वीट डिश में तो इलायची ज़रूरी है, तो दो इलायची तोड़ के डाल दिए हैं और इसे उबालेंगे। उबलने के बाद तीन चार मिनट के लिए हमें पकाना है। तो उसमें अगर चिपचिपी चाशनी नहीं हो मिलती है आपको तो थोड़ी देर और उबाल लीजिए। तो चाशनी हमारी उबल रही है। थोड़ा सा फ्लेवर बढ़ाने के लिए Kewra या rose essence डालेंगे, तीन चार बूंदें। और फ्लेवरफुल बनाने के लिए कुछ केसर डाला है, कलर भी इससे बढ़िया आ जाता है। और अभी थोड़ी सी उतनी चिपचिपी सी चाशनी नहीं लग रही है, तो एक दो मिनट और उबाल लेती हूँ।
और अब हाथों में चिपक रही है तो चाशनी हमारी तैयार है तो इसको रख देंगे। और जब मालपुए हम बनाएँगे तो हल्की गुनगुनी चाशनी में ऐड करेंगे, बहुत गर्म चाशनी में हमें नहीं ऐड करना है। चाशनी को हमने हटा दिया है, अब पैन में घी डाला है। आप चाहें तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और उसके पहले batter को एक बार और इस्तेमाल करने के पहले batter को फेंट लेना है। थोड़ा थोड़ा batter लेकर के हम पैन में डालेंगे। तो batter थोड़ा सा डाल दिया है। अभी घी बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है तो थोड़ा रुक करके दूसरा दूसरा पुआ डालेंगे। ऊपर से थोड़ा सा तेल भी खिसका दिया है। अब चलिए इसको पलट लेते हैं और मीडियम से लो हीट पे हमें इसे ब्राउन होने तक और अंदर से कुक हो जाए, आप चाकू की सहायता से, टूथपिक के सहायता से चेक कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमें चाशनी में ऐड करना है। तो जगह बना के मैंने दूसरा पुआ भी फ्राई होने के लिए डाल दिया है। तो जितना आप आपका पैन हो जिस साइज़ का, उस हिसाब से तीन चार पुए आप एक साथ में डाल सकते हैं। लेकिन थोड़ा थोड़ा गैप रखें तो हमें इन्हें चार पाँच मिनट के लिए फ्राई कर लेना है दोनों तरफ़ से। तो देखिए मालपुए का कलर हमारा बढ़िया सा आ गया है। को निकाल लेते हैं, दबा लेंगे तो जिससे एक्स्ट्रा घी रहेगा निकल जाएगा। इसे अब हम चाशनी में डाल देंगे। चाशनी भी हमारी अब ठंडी हो गई है। काफ़ी मालपुए बना लिए हैं, अभी कुछ अभी बन रहे हैं। तो आप चाहें तो इसको यूँ ही इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसके ऊपर इसको रबड़ी में भी डाल सकते हैं या फिर इसमें इसके ऊपर पिस्ता और चांदी वर्क से गार्निश कर सकते हैं, देखने में सुंदर लगता है। Dry fruit से गार्निश कर दे रही हूँ और मैंने रबड़ी नहीं बनाई है तो इसको बर्तन में चाशनी के साथ ही रखूँगी।